Sunny Deol की फिल्म gadar 2 11 अगस्त 2023 को सिनेमाघरों में रिलीज होने वाली है। मेकर्स उसे बाजे गाजे के साथ रिलीज करने में कोई कसर नहीं छोड़ रहे हैं। फिल्म को लेकर पूरा माहौल बना रहे हैं। 9 जून को फिर से गदर को रिलीज किया जा रहा है। ये फिल्म ओरिजिनली 15 जून 2021 को रिलीज हुई थी। अब 22 साल बाद फिर से बड़े पर्दे पर ये फिल्म उतरने वाली है, लेकिन पुराने ढंग से नहीं। मेकर्स ने फिल्म पर काम किया है, ऑडियो क्वालिटी सुधारी है, पिक्चर क्वालिटी को बेहतर किया है। ये 4K format में रिलीज होने जा रही है। बता दें कि कई सारी नई फिल्मों को इस फॉर्मेट में रिलीज नहीं किया जाता। फिल्म वाले चाहते हैं कि फिल्म का लुक नया लगे, ये आज की ऑडियंस को किसी भी तरह से पुरानी ना लगे। गदर को सीमित समय के लिए रिलीज किया जाएगा। यही जानकारी देते हुए फिल्म का 4K format में ट्रेलर आ गया है। फिल्म का ट्रेलर नॉस्टैल्जिया हैवी है। पॉप कल्चर में गदर को लेकर रहे पॉपुलर रेफरेंस देखने को मिलते हैं। फिर चाहे वो तारा सिंह का हिंदुस्तान मुर्दाबाद पर चिल्लाना हो, उसका मैं निकला गड्डी लेके पर नाचना हो, या विश्व के सबसे प्रसिद्ध हैंडपंप को उखाड़ना हो। जिसने गदर नहीं भी देखी होगी उसे भी गदर के इन हिस्सों का आइडिया है। गदर का 4K trailer सिर्फ पिछली जनरेशन को ही अपील नहीं करना चाहता। उन लोगों ने तो फिल्म को कल्ट बना ही दिया था। ये आज के ऑडियंस में भी अपना मार्केट खोजता दिखता है। ट्रेलर में घर आया परदेसी गाना सुनाई पड़ता है, लेकिन उसके साथ ड्रम्स की आवाज भी मिली है। ये उसके म्यूजिक में नयापन लाने के मकसद से किया गया है। गदर का नया ट्रेलर उत्साह पैदा करने का काम तो करता है। गदर साल 2001 की सबसे बड़ी हिंदी फिल्मों में से एक थी। उस वक्त फिल्म ने आमिर खान की लगान के साथ क्लैश किया था, उसके बावजूद भी बम्पर कमाई की थी। gadar 2 भी बिना कंपटीशन के रिलीज नहीं होने जा रही। 11 अगस्त को ही रणबीर कपूर की एनिमल भी रिलीज होने वाली है। ये साल की चर्चित फिल्मों में से एक है। फिल्म को लेकर भयंकर बज़ है। संदीप रेड्डी वांगा की ये फिल्म है। उनकी पिछली फिल्म कबीर सिंह ने बॉक्स ऑफिस पर तबाही मचाई थी। एनिमल से भी ऐसे ही हंगामे की उम्मीद की जा रही है।